नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे कैसे हम पांच मिनट में घर बैठे-बैठे Kotak Mahindra Bank में zero balance saving account open करवा सकते हैं। अकाउंट ओपनिंग का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। जैसे ही उस लिंक पे आप क्लिक करेंगे आप Kotak Mahindra Bank की ऑफिशियल वेबसाइट पर पहुंच जाएंगे। कुछ ऐसा इंटरफेस आपके आगे दिखाई देगा। अब यहां पर सबसे पहले ये पूछ रहा है कि आपको आपका फुल नेम एंटर करना है। उसके बाद जो भी मोबाइल नंबर आप चाहते हैं Kotak Mahindra Bank के साथ रजिस्टर करवाना, वो मोबाइल नंबर आपको यहां पर एंटर करना है। उसके बाद आपको आपकी ईमेल आईडी एंटर करनी है। नीचे दोनों चेक बॉक्स पर आपको टिक करना है। यानी ये सारी डिटेल डालने के बाद नीचे आपको ओपन now के ऑप्शन पर क्लिक करना है। ओपन now के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपके आगे दिखाई देगा। अब जो भी मोबाइल नंबर आपने पीछे एंटर किया था उस मोबाइल नंबर पर एक वेरिफिकेशन के लिए एक ओटीपी भेजा जाएगा। वो ओटीपी आपको यहां पर एंटर करना है। ओटीपी एंटर करने के बाद नीचे आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहां पर Kotak Mahindra Bank ये पूछ रहा है कि क्या वो आपकी आधार कार्ड की डिटेल यूज कर सकता है, तो यहां आपको येस के ऑप्शन को सेलेक्ट करना है। येस के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहां पर ये आपकी बेसिक डिटेल पूछ रहा है, यानी सबसे पहले आपको अपना पैन नंबर एंटर करना है, यानी जो फर्स्ट वाला सेक्शन है उसमें आपको आपका पैन नंबर डालना है। पैन नंबर एंटर करने के बाद सेकंड वाले सेक्शन में आपको आपका आधार नंबर एंटर करना है, यानी पैन नंबर और आधार नंबर एंटर करने के बाद आपको नीचे नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहां पर टर्म्स एंड कंडीशन लिखी हुई हैं, तो नीचे आपको कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब इस पेज पर जो भी मोबाइल नंबर आपका आधार कार्ड के साथ लिंक है उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा गया है, वो ओटीपी आपको यहां पर एंटर करना है। ओटीपी एंटर करने के बाद नीचे नेक्स्ट के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। अब यहां पर जो भी एड्रेस आपका आधार कार्ड में दिया गया है वो एड्रेस ये शो कर रहा है, आपको नीचे कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब नेक्स्ट पेज पर ये कुछ बेसिक डिटेल पूछ रहा है, यानी सबसे पहले आपको अपना ऑक्यूपेशन फिल करना है, उसके बाद आपको अपनी एनुअल इनकम डालनी है, मैरिटल स्टेटस में अगर आप सिंगल हैं तो सिंगल, मैरिड हैं तो मैरिड। उसके बाद आपको आपके फादर का फुल नेम एंटर करना है, फिर आपको आपकी मदर का फुल नेम एंटर करना है, नीचे आपको अपना जेंडर सेलेक्ट करना है और डेट ऑफ बर्थ में आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ एंटर करनी है। ये सारी की सारी डिटेल डालने के बाद नीचे आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहां पर यह पूछ रहा है कि क्या आपको नॉमिनी ऐड करना है, तो इस केस में हम नॉमिनी सेलेक्ट करना चाहते हैं तो हम यहां पर येस के ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद हम नीचे कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब यहां पर ये नॉमिनी की डिटेल्स पूछ रहा है, यानी जिसे भी आप नॉमिनी बनाना चाहते हैं सबसे पहले उनका नाम डालना है, उनका आपके साथ क्या रिलेशन है वो एंटर करना है, उसके बाद आपको नॉमिनी की डेट ऑफ बर्थ एंटर करनी है। ये सारी डिटेल डालने के बाद नीचे ये पूछ रहा है कि नॉमिनी का अगर एड्रेस अलग है तो नॉमिनी का पूरा एड्रेस डालना है, अदरवाइज चेक बॉक्स पर टिक करना है और नीचे कंटिन्यू के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। नॉमिनी एंटर हो चुका है, नीचे चेक बॉक्स पर टिक करना है, उसके बाद आपको कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहां पर ये आपकी सारी की सारी डिटेल शो कर रहा है। हमें यहां पर नीचे कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करना है। डिक्लेरेशन में नीचे हमें चेक बॉक्स को सेलेक्ट करना है, उसके बाद नीचे कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहां पर यह पूछ रहा है where can we meet you, तो इस बॉक्स में से हम कोई भी ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। हम यहां पर एट your Aadhaar address का ऑप्शन सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद नीचे आपको आपका एड्रेस भी शो कर रहा है। उसके बाद नीचे आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहां पर यह बोल रहा है कि आप अपनी नेट बैंकिंग का पासवर्ड भी सेट कर लीजिए, यानी जब भी आप अपनी नेट बैंकिंग को लॉगिन करेंगे उस समय आपका यही पासवर्ड आपके काम आएगा। तो यहां पर आप पासवर्ड क्रिएट कर लीजिए और नीचे आप पासवर्ड को कंफर्म कर दीजिए। पासवर्ड सेट करने के बाद नीचे आपको कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब इस पेज पर यह बोल रहा है कि आप अपना एमपिन भी सेट कर लीजिए, यानी अकाउंट ओपनिंग के बाद जब आप Kotak Mahindra Bank की मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन को इंस्टॉल करेंगे उस समय इसी एमपिन का यूज करके आप मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन को यूज कर सकते हैं। एमपिन सेट करने के बाद नीचे आपको कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहां पर यह बोल रहा है कि क्या आप इसी पिन को यूज करना चाहते हैं अपने वर्चुअल डेबिट कार्ड के लिए, तो इसमें आपको येस के ऑप्शन को सेलेक्ट करना है। अब यहां पर इस पेज पर नीचे आपको कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करना है। फाइनली यहां पे आपका Kotak Mahindra Bank में zero balance saving account open हो चुका है। यहां पर आपको आपका अकाउंट नंबर भी शो कर रहा है, सीआरएन नंबर भी शो कर रहा है, यानी जब आप Kotak Mahindra Bank की मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन को इंस्टॉल करेंगे उस समय आपको ये सीआरएन नंबर काम आएगा। नीचे आपको आपका आईएफएससी कोड भी शो कर रहा है। उसके बाद इसको अगर आप थोड़ा सा नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहां पे आपके वर्चुअल डेबिट कार्ड की डिटेल्स भी शो हो रही है, यानी आपका डेबिट कार्ड नंबर भी शो हो रहा है और एक्सपायरी डेट भी शो हो रही है। यानी ये जीरो बैलेंस अकाउंट आपका ओपन हो चुका है। इसमें किसी भी प्रकार की मेंटेनेंस फीस आपको कभी भी लाइफ टाइम पे करने की जरूरत नहीं है। ये लाइफ टाइम के लिए आपका zero balance saving account open हो चुका है। I hope Kotak Mahindra bank में जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट कैसे ओपन करते हैं ये सब कुछ आपको समझ आ गया है। तो अभी के लिए this is the end of the video. Thanks for listening and thank you all.